तो आज हम बात करेंगे आपके सांद कि एक्सल के अंदर में पावर प्यूट का किस तरह से मेनु बार लाया जाए क्योंकि जब आप नॉर्मल एक्सल यहां पर लॉंज करते हैं तो आपके पास व्यू तक कमान होता है डेवलेपर को मैंने लाया है इसी तरह से आप चाहते हैं कि आपके पावर प्यूट का भी ऑप्शन है क्योंकि वन टाइम आपको लाना पड़ेगा एक्सल की जब इस्टॉल करते हैं तो डिफॉल्ट नहीं होता है तो कैसे लाएंगे बैसे बताता हूं को कि आपको 2003 से 16 और 18 में मिलेगा 2010 में इंस्टॉल करना पड़ता है तो इसे पहले में नहीं है तो आपके बास तुटॉल 3 16 & 19 है तो आप फाइल में बार में जाए ऑप्शन में जाए और यहां एडिंस पर जिया नीचे से ऊपर होगा ट्रॉस सेंटर की ऊपर एडिंस अब यहां एक्सल एडिंस बाइडिफोल्ट होता है त आप इसके बगल में गो है उस गो पर बटन पर क्लिक कर दीजिए तो आपको तीन-चार ओप्शन यहां दीखेगा जैसे कि आपको डेटा स्टीमर मैप और पावर प्यूवर्ट तो आपको बस Microsoft पावर प्यूवर्ट पर क्लिक कर देना है आयन ओके कर देना है तो रहा सा ट आपको पावर प्यूवर्ट की क्लास में समझाएंगे तो हमारे चनल पर बने रहें और सीखते रहें एडवांस एक्सल जिसमें आपको complete एडवांस एक्सल वीवी माइक्रो मैस एक्सेस मायस पावर्ट ब्याई टैबलो एनस्प्यल सर्वर की क्लास दी जाती है और साथ मेरा मुवाइल एप भी डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो की डिजी डिस्क्रिप्शन लिंक पे दिया हुआ है एप डाउनलोड किये जहा